आप सभी का एक बार फुरसे स्वागत है आपके अपने चैनल श्री गुरू चरण पर दोस्तों आज के राशी फल कारक्रम में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ आज 29 अगस्त 2021 दिन रवी वार है यह दैनिक राशी फल चंद ग्रह की गर्णा पर आधारित है राशी फल निकालते समय पंचांग की गर्णा और सटी खगोली विशलेशन किया जाता है हमारे इस दैनिक राशी फल में सभी 12 राश्यों का भविश फल बताया जाता है इस राशी फल की कारक्रम को देख कर आप दैनिक योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे इस राशी फल में आपके लिए नौकरी, व्यापार, लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ संबंध, सेहत और दिन भर में होने वाली शुब अशुब घटनाओं का भविशिफल होता है यदि आप अपनी कुंडली का फ्री में विशलेशन करवा कर अपनी समस्या का समधान पाना चाहते हैं तो आप अपना जन्म डीटेल कॉमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और अपनी समस्या का समधान पाएं आज का सू विचार खकदार बदल दिए जाते हैं टिरेदार बदल दिए जाते हैं ये दुनिया है साहाव यहां मन्नत पूरी ना हो तो रिष्टे क्या भग्वान तक बदल दिये जाते हैं जी हाँ दोस्तों इन्ही विचारों के साथ सबसे पहले मेरी तरफ से जिनका आज बिर्दरे या अनिवर्सरी है उन सभी को बहुत-बहुत शुब कामनाएं और बढ़ाई तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की विक्रमी समबद दो हजार अटहरतर मास भादरपद पक्ष कृष्ण पक्ष तिथी सप्तमी वार रवीवार नक्षत कृतिका योग ध्रुव राहु काल पांच बच के 10 पीम से छे बच के 46 पीम तक इस काल में कोई भी शुब कार नहीं किया जाता है अब जीत मुहरत 11 बच के 56 एम से 12 बच के 47 पीम तक है दिशाशूल पश्चिम यदि आप किसी कारण वश इस दिशा में यातरा कर रहे हैं तो दलिया घी या पान खाकर घर से बाहर जाएं लापकारी होगा तो चलिए दोस्तो आज का राशिपल जान लेते हैं उससे पहले आप सब इस रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप अपने इश्ट देव या इश्ट देवी का नाम कॉमेंट बॉक्स में अवश लिखें तो चलिए दोस्तो अब जान लेते हैं आज का राशिपल ले आएगी आज आप पूरे दिन दोस्तो और संबंधियों से घिरे रहेंगे समय मजे में बीतेगा लेकिन अपने स्वास्त का ध्यान जरूर रखें शुब अंक नौ शुब रंगलाल और मैरून उपाए काले चमडे की जूते वा छाते का दान किसी गरीब व्यक्ति को करन आपकी संतुष्टी को बढ़ा सकता है अब राशी आज आप किसी खरेदारी संबंधी किसी ओफर या लॉट्रिल टिकेट खरीदने क्या जोके मुठा सकते हैं आपका भाग आपके साथ है इसलिए जीतने का अच्छा मौका आपके पास रहेगा इस्तिथी आपसे अपने दृष्टी कोड पर द्रण बने रहने की अपिक्षा कर सकती है आपकी चुप्पी को गलत समझा जा सकता है और उस पर सवाल खड़े किये जाएंगे यही बहतर होगा कि आप किसी को अपने खिलाफ राय बनाने का मौका ना दे किसी के विभा या मंगल काम में तन मन धन से मदद करना आर्थिक स्तिथी को मजबूत करेगा मिथुन राशी घर पर पवित्रता का वातावरण बना रहेगा और चिंताएं नहीं रहेंगी इसलिए अपने परिवार के साथ रहें और खुशियां बाटें आपको जीवन में निराशा से दो-दो हाथ करने का नया तरीका निकालना होगा जो आपके भीतर कई कारणों से भरी हुई है आपकी भीतरी शक्ती समाधान तलाशने में मदद करेगी शुब अंक छै शुब रंग पारदर्शी और गुलाबी उपाए तामे के बरतन में रात भर रखा पानी पीना स्वास्त के लिए फायदे मंद रहेगा करक राशी आपका साकारातमक दृष्टी कोण आपको साकारातमक कदम उठाने के लिए प्रेरित करेगा इससे आपको भविश में बहुत लाब मिलेगा अगर कोई आपसे उलजने की कोशिश करता भी है तो आप शान्ती बनाए रखें और दिन से अपनी बात सामने रखें आज आपकी धार्मिक तथा रहस विगान के कारियों में रुची बनेगी शुब अंग एक, शुब रंग नारंगी और सुनहरा उपाए अच्छी सेहत के लिए सुर्योदे के समय सूरि नमस्कार करें सिंग राशी आज अपने ही भीतर शक्ती का नया अद्वित्त स्त्रोत धूर लेंगे और आपको यह अनभव होने लगेगा कि आप अपने जीवन में जिन समस्याओं से अब जूज रहे हैं उनसे निपटने के लिए आपको किसी भी बहा मदद की जरूरत नहीं है आप आसानी से खुद ही सब कर सकते हैं इस बात का अनभव आपको आज हो जाएगा शुब अंक आठ शुब रंग काला और नीला उपाए गमलू में काले सफेद मारवल के दाने रखने से पारिवारिक खुशियां बढ़ेंगी कन्या राशी आप फिलहाल अपने जीवन की केंदरी समस्या को सुलजाने के लिए हर संभव कोशिश कर रहे हैं ऐसा भी संभव है कि आप इसे सुलजाने के लिए अपनी समाजिक और विती जिम्मिदारियों से भी छुट्टी ले लें हाला कि आपको यह भी समझना है कि आपके जल्दी मचाने से इस समस्या का स्थाई समधा नहीं निकलेगा आपको धेरज से काम लेना होगा शुब अंक साथ, शुब रंग क्रीम और सफेद उपाए पारिवारिक जीवन में खुशहाली के लिए पुरुष मस्तक पर लाल टीके का वग्रिनिया लाल सिंदूर का प्रयोग करें तुला राशी कोई लगतार पूरी वफदारी सहायता और समर्थन से आपके साथ बना हुआ है आज आपके पास इसका बदला उतारने और उसका साथ देने का एक मौका आएगा आपको उसका साथ देने में एक मुश्किल स्तिथी से भी गुजरना पड़ सकता है पर अंतता इससे आपका रिष्टा मजबूत ही होगा आपको दया और कृतग्यता दिखाते हुए बहादुर बने रहना होगा शुब अंक नौ शुब रंगलाल और मैरून उपाए किसी के विवा या मंगल काम में तन मन धन से मदद करना आर्थिक स्तिथी को मजबूत करेगा आज के दिन आप अपने आसपास सभी को अपनी सोच और किसी भी स्तिथी को सही समझने की योगता से प्रभावित करेंगे अपने कारस्थल की किसी बड़ी समस्या या किसी दोस्त की परिशानी का बहुत रचनात्मक सा हल निकाल कर छा जाएंगे आपके लिए रोमांचक समय है आपको किसी का ध्यान अपनी और खीचने की जरूरत नहीं है बलकि लोग खुद आपकी और सहायता लेने के लिए आएंगे शुब अंक दो शुब रंग सिलवर और सफेज उपाय अध्यात्मिक रूजान पैदा करने के लिए आज शरीर पर किसी भी तरह सोना या पीला धागा धारन करें धनु राशी आज हर कोई आपकी तरफ आकरशित होगा सब आपकी समझ और शिष्टता से प्रभावित होंगे खूब प्रचंसा मिलेगी इस भेतरीन समय का प्रयोग नए दोस्त बनाने और नए लोगों से मिलने जुले में करें इस से आपके सामने नए अवसर खुलेंगे शुब अंक आठ शुब रंकाला और नीला उपाए सदा साफ सुचरे प्रेस किये हुए कपड़े पहनना या धर्शाता है कि आप अपनी जीवन शैली के प्रतित जाग रुख है मकर राशी आपको आज बहुत सारी चीजों से जुड़े अपने वादों को निभाना है अपनी समाजिक विती तथा नीजी जिम्मिदारियों को निभाने के लिए तयार रहें आपके परिजनों, दोस्तों और सहकर्मियों सभी को आपसे मदद की अपेक्षा रहेगी और नीला, उपाए, स्टील या लोहे के बनी कोई भी वस्तु अपने प्रेमी वा प्रेमिका को भेट करने से प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे कुम्भराशी, आप बहुत अच्छे निरनायक हैं और सब चीजों का आसानी से विशलेशन कर लेते हैं आज आपको अपनी इस विशेषता के लिए खूब तारीफ मिलेगी लोग अच्छी तरहा काम करने के लिए आपकी ओर देखेंगे और आपसे सीखेंगे आपको किसी खतरनाक जगा पर यात्रा करने की जरूरत संबंती सूचना मिलेगी घबराए नहीं या यात्रा छोटी सी होगी शुब अंक छै शुब रंग पाल दर्शी और गुलाबी उपाए हरे रंग के वस्तर अधिक पहने इससे स्वास्ते अच्छा रहेगा मीन राशी आज आप घर और ओफिस दोनों स्थान पर शांती पूर माहौल बनाने की कोशिच करेंगे आपका ये अनभव मजेतार रहेगा और आप इससे प्रेरित भी होंगे हाला कि अपनी नीजी बातें किसी के साथ ना बाटें और कोई भी कड़वा पाठ सीखने के लिए भी खुद को तयार रखें शुब अंक तीन शुब रंके सरिया और पीला उपाए चान्दी का कड़ा धारन करना आर्थिक स्थिति को बहतर करेगा मित्रों इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए जाद से जाद शेर कीजिए और कॉमेंट में अपना सुझाव अवश्य दीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद जै श्री राम